त्योहार हो या कोई व्रत हो, मीठा तो हर कोई खाना पसंद करता है। नमस्कार, मैं अंकिता आज आपके लिए लेके आई हूँ Lauki ki kheer की रेसिपी। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं Lauki ki kheer. Lauki ki kheer बनाने के लिए यहाँ मैंने एक के जी लौकी ली है।
इसे कहीं कहीं पे घिया भी कहा जाता है।
पहले मैंने इसको अच्छे से धोया और उसके बाद इसका छिलका निकाल दिया है। अब चाकू से हम इसके इस तरह से बड़े-बड़े पीस काट लेंगे। ये लौकी एकदम कच्ची है, इसके अंदर बीज भी नहीं है। अगर लौकी के अंदर बड़े-बड़े बीज हों तो बीज को निकाल कर अलग कर दीजिएगा। ये कद्दूकस का मोटे वाले हिस्से से हमें नहीं करना है, ये जो बारीक वाला है इसी से हमें इसे कद्दूकस करना है। सारी लौकी को हम अच्छे से इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे। लौकी तो हमारे लिए हेल्दी होती ही है, साथ में इसकी खीर भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। इस खीर को आप व्रत में भी खा सकते हैं और वैसे भी कभी आपका मीठा खाने का मन हो तो आप इस खीर को झटपट बनाकर खा सकते हैं। ये देखिए, पूरी लौकी को मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच देसी घी। घी को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। जब घी थोड़ा सा गर्म हो जाए तो हम इसमें कद्दूकस की हुई लौकी डाल देंगे। आपको जब भी Lauki ki kheer या हलवा कोफ्ते बनाने हो तो लौकी को तभी कद्दूकस करना है, पहले कद्दूकस करके नहीं रखना है, क्योंकि अगर आप इसे ज़्यादा देर पहले कद्दूकस करके रख देंगे तो लौकी काली पड़ जाएगी। और अगर आपको किसी वजह से पहले कद्दूकस करना भी पड़ गया और वो लौकी काली हो गई तो आप उसे साफ पानी से दो तीन बार धो लीजिए। ऐसा करने से लौकी बिल्कुल साफ़ हो जाएगी। लौकी में बहुत ज़्यादा पानी होता है, इसलिए हम इसे मीडियम आंच पे थोड़ी देर इसी तरह से चलाते हुए भून लेंगे ताकि लौकी का जितना पानी है वो अच्छे से सूख जाए। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है और इसी तरह से चलाते हुए इसका पूरा पानी सुखा देना है। जब भी आप Lauki ki kheer या हलवा बनाएं तो भारी तले की कढ़ाई का इस्तेमाल करें, क्योंकि हल्के तले की कढ़ाई में अगर हम खीर या हलवा लौकी का बनाएंगे, एक तो लौकी अच्छे से पक नहीं पाएगी और दूसरा वो जल भी सकती है। और अगर थोड़ी सी भी लौकी हमारी जल गई तो जो खीर हलवा हम बना रहे हैं उसमें जलने की स्मेल हो जाएगी और इसकी वजह से हमारी जो खीर है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। तो आप जब भी खीर या हलवा बनाएं लौकी का तो मोटे तले की कढ़ाई का ही इस्तेमाल करें। और देखिए, आपसे बात करते करते लौकी का पानी पूरा अच्छे से सूख गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक लीटर दूध। यहाँ मैंने मलाई वाले दूध का इस्तेमाल किया है और इसमें गर्म दूध का ही इस्तेमाल करना है।
दूध को एक बार आप उबाल दें अच्छे से और फिर इसमें डाल दें। आपको इसमें गाढ़े दूध का इस्तेमाल करना है। मैंने यहाँ भैंस का दूध लिया है, आप चाहे तो इसमें पैकेट के दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपके पास गाय का दूध है, आप उसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, आप इसमें थोड़े से काजू को बारीक पीस के डाल दीजिएगा, जिससे खीर एकदम गाढ़ी हो जाएगी और उसका स्वाद भी बढ़ जाएगा। अब हम इसे मीडियम आंच पे थोड़ी देर पकाएंगे ताकि लौकी भी अच्छे से पक जाए और ये जो खीर है हमारी एकदम गाढ़ी भी हो जाए। और जब आप इसको पकाएं तो इसको बीच-बीच में इस तरह से कड़छी की सहायता से चलाते रहिएगा ताकि ये नीचे से जले ना। जब तक ये खीर पककर तैयार होती है तब तक आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल को भी आल पे प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और देखिए जैसे जैसे खीर पक रही है वैसे ही ये गाढ़ी होनी शुरू हो गई है, लेकिन अभी हमें इसे थोड़ी देर और पकाना है। और देखिए खीर को पकते हुए काफ़ी देर हो गई है और ये अच्छे से गाढ़ी भी हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट जैसे बादाम और किशमिश, और आधा कटोरी इसमें डाल देंगे चीनी। आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें मीठा डाल सकते हैं। और चीनी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर। खीर में आप इलायची पाउडर का इस्तेमाल ज़रूर करें, इसे डालने से खीर में बहुत अच्छी खुशबू आएगी। और अब इसमें डाल देंगे half teaspoon green food colour. Food colour कोई ज़रूरी नहीं है आपको इसमें डालना है, आपका अगर मन हो तो आप इसमें डालिए, नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी हमें इस खीर को पाँच मिनट और पकाना है ताकि जो इसमें हमने चीनी डाली है वो अच्छे से घुल जाए और ये थोड़ी सी और गाढ़ी हो जाए। और देखिए पाँच मिनट पकने के बाद लौकी भी अच्छे से पक गई है और खीर भी हमारी बढ़िया से गाढ़ी हो गई है। और फूड कलर डालने की वजह से इसमें प्यारा सा ग्रीन कलर भी आ गया है। तो जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन हो तो आप इस तरह से Lauki ki kheer बनाकर खाइए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी को एंड तक देखने के लिए thank you so much.